माइ नेम इस जेवियन पल्लवी जाकर इंद जयोती विद्धापिट वुमन्स उनिवसिटी फ्रम देपार्टमेंट ओफ नेच्टरोपेथि योगा साइंस तो हम लास्ट लेक्शन में पढ़ रहे थे about the blood pressure तो अब का हम continue करते हैं उसी topic को ओके तो मैंने बता दिया था blood pressure हम इसमें दो measurement लेते हैं एक होता है systolic ठीक है इसके अंदर एक क्या होता है systolic pressure और एक होता है diastolic pressure ठीक है यह दो measurement हम लेते हैं और blood pressure बतायता है क्या होता है एक against blood का force होता है towards the walls ओके उसी pressure को हम blood pressure बोलते हैं जो उपर जो लिखते हैं एक normal range होती है 120 upon 80 mm Hg 120 ओगी उपर वाली जो high range होती है वो होती है systolic pressure की systolic pressure का होता है जब हमारा heart contract हो रहा होता है और blood को pump कर रहा होता है through the body And systolic pressure का होता है मिलेत है हार्ड के इंदर heart rest में होता है और उसके इंदर blood fill हो रहा होता है ठीक है, हाट रेस्ट की पोजिश्यर में डायस्ट्रोलिक प्रेश्यर हमें मिलेगा और कॉंट्रेक्शन की सिटूशिशन में हमें सिस्ट्रोलिक प्रेश्यर मिलेगा हाइयर नंबर होगा, वो सिस्ट्रोलिक होगा, लोवर नंबर होगा, वो डायस्ट्रोलिक होगा MMHG का मतलब हो गया mmHG of mercury of mercury ठीक है? इसका मतलब यह हो गया mmHG का मतलब mmHG of mercury ठीक है? अब हम करते हैं blood pressure हमें कैसे चेक करना है blood pressure चेक करने से हमें पहले क्या करना है तो मैं आपको पहले रिखा देती हूँ बता देती हूँ कुछ पॉस्ट activities जो हमें blood pressure measure करने से पहले करनी चाहिए पहली चीज़ यह है कि हमें जब हम blood pressure कहीं चेक करवाने जा रहे हैं तो उससे हमें पहले within one hour के before हमें smoke, drink या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं लेनी चाहिए जिससे हमारे blood के pressure पर कोई effect पड़े ठीक है दूसरी चीज़ आपको blood pressure चेक करने से तुरंट पहले आपको एक बार urine excretion के लिए जाना चाहिए आपको वाश्रूम जरूर जाना चाहिए तीसरी चीज़ होती है कि आपको कम से कम पाच मिनट के लिए बैठना चाहिए रिलाक्स करना चाहिए उसके बाद में हमें हमारा blood pressure मेजर कराना चाहिए चौती चीज़ क्या होती है as you can see in this diagram हमें एक चेर पर बैठना है किसके अंदर हमें जिसमें हमारी back एकदम straight रहती है हाँ इस चीज़ का ध्यान रखना कि यहां पर sofa यह cushion ना हो क्योंकि अगर sofa, cushion वगर ऐसी कोई चीज़ होगी तो उसके अंदर क्या हो जाएगा कि हमारा जो body का posture है वो straight ना रहनी बजाए band हो जाएगा और उसके अंदर थोड़ा हमारा blood measurement के अंदर effect पढ़ता है अब इसके अंदर हमें क्या करना है एक flat chair पे बैठना है हमारी backbone एकदम सीधी होनी चाहिए उसके बाद हमें सामने एक hard surface के उपर हमारा elbow या हमारा हाथ हमें सीधा रखना है और यह जो hard है इसका जहां पे हमारे कफ लगेगा वो हमारे heart level पे होना चाहिए हाट का और उस कफ का जो position का मतलब बोले तो हमारी four arm का और heart का level एकदम सीम होना चाहिए मतलब हमें इस position में रखना होता है ना इससे नीचे जाना चाहिए, ना इससे हाथ उपर जाना चाहिए, ओके, इसमें बैठने के बाद हम हम blood pressure measure करना चाहिए, अब आ जाता है हम blood pressure कैसे measure करते हैं, ठीक है, इसमें क्या हो गया, हम एक device use लेते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, sphignomanometer, अब देख लो, इसके अंदर हो गई, हम BP instrument के अंदर हम दो device आती है, पहला आगया sphignomanometer, दूसरा आगया sthatoscope, यह होता है sphignomanometer, यह आगया sthatoscope, ठीक है, यह दोनों device हम medical field के है, हम medical college के अगया students है, तो हम यह दोनों device है, बहुत अच्छे से हम known हैं, और हमने इनको कभी न कभी यूस किया भी होगा, ठीक का है, that is sthatoscope, अब हमें measure करने के लिए क्या करना होता है, हमने patient की position बता दी, आप patient के chair के level पर ही doctor का chair होता है, वो रहना चाहिए, इसको हम measure कैसे करेंगे, उससे पहले आप measure करेंगे, उससे पहले हम आपको sphignomanometer के जो parts हैं, उनके आपको आम बता देते हो, ठीक है, this is sphignomanometer यह वो sphignomanometer है, जिसको हम क्या बोलते हैं, manual, this is manual sphignomanometer, ठीक है, और एक होता है, digital, जो आजको mostly लोग कामे ले देते हैं, जिसके अंदर आपको स्थे तो scope की कोई जरुरत नहीं पड़ती, आपको pump करने की जरुरत नहीं पड़ती, आपको mercury holder कुछ भी नीची होता है, ठीक अब glass tube के अंदर जो scale होती है, हम इस scale के अंदर जो भी होते हैं, हम उसे क्या बोलते हैं, manometer, हम उस scale को बोलेंगे, manometer, ठीक है, यहां पर यह जो structure आ गई, जैसे इसके अंदर, यह जो steel वाली structure आती है, इसे reservoir बोलते हैं, और एक नाम और बोलते हैं, that is, mercury holder, ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, हम measure कर रहे होते हैं, जो mercury इसके अंदर fill होता है, वो इसके अंदर reserve रहता है, यह फिर इसके अंदर mercury hold रहता है, यह क्या होगी, tube होगी, यह हमारा क्या हो गया, pump हो गया, ठीक है, यह जो measurement है, 200, 220, 260, 280, यह measurement होता है, यह क्या बोलते है, that is, manometer, ठी अब आ गया, यह इतना सा कंप्लीट हो गया, यह mercury holder आ गया, यह हमारा tube आ गई, जिसको हम reservoir भी बोलते हैं, यह case आ गया, इसको हम bulb भी बोलते हैं, ठीक है, इसको हम pump भी बोलते हैं, ठीक है, और इसके पास में जो यह steel वाला होता है, जिससे हम क्या करते हैं, एर release करते हैं, तो हम घुट करके हम comments लेटर करते हैं कि अब बात आ जाते हैं, मैं इस पार्त की, जो हमारा यहां लगता है, इसको हम क्या बोलते हैं, कफ ठीक है इस कफ के अंदर ये जो पार्ट होता है जो कि हमारे कहा आना चाहिए हमारे एल्बो बैंड के जस्ट ऊपर आना चाहिए उस पार्ट को हम क्या बोलेंगे ब्लेडर ठीक है ये ब्लेडर पार्ट क्या होता है हमारे एल्बो के बैंड के जस्ट ऊपर लगेगा 4R में anterior side और उसके बाद में हम इसे क्या करेंगे bind करतेंगे उसके बाद में हम इस air releaser को tight करेंगे pump करेंगे साथ में stethoscope लगाएंगे यहां पे brachial artery पे जिससे हम क्या करेंगे उसकी beats को सुन पाएंगे और वही से हम जो pressure है उसे measure करेंगे understand? अब आगे कि इसके अंदर आप जैसे straight back chair पहली चीज arm resting on table center of cup at heart level, feet flat on floor, आपके जो feet है वो floor पे सीधे टिकने चाहिए, not either like this और not either like this आपके आगे अपने fingers की side जो toe finger होती है उदर आपने ऐसे सारा ले लिया वो भी सही नहीं है, अगर आपने अपनी heels उठा के रखिए तो वो भी सही नहीं है, आपका flat एगदम, जो floor पे एगदम flat टिकना चाहिए आपका जो feet हो understand? यह आपका sphignomalometer का मैंने बता दिया है आप आता है कि हमारे blood pressure की भी कुछ stages होती है अगर हमारा जो systolic pressure है अगर वो 120 आ रहा है और diastolic अगर 80 आ रहा है, ठीक है? then it is called normal second आ जाता है elevated ठीक है? इसके अंदर क्या आ जाता है? जो हमारा blood pressure उपर का जो systolic है वो 120 से 129 तक आता है लेकिन जो नीचे वाला systolic pressure है वो 80 ही रहता है that is elevated blood pressure यहनि इसे medical condition में हम नहीं ले सकते कि भी यह कोई medical issue create कर सकता है यह उस situation में नहीं आएगा लेकिन यह क्या आएगा इसका हलका सा systolic जो pressure है वो बढ़ गया है उसके बाद में आ जाता है हमारी stage first stage first इसके अंदर क्या होता है यह जो measurement है approximate 130 आएगा ठीक है और जो नीचे वाला है वो 80 से लेके 89 तक आएगा जो diastolic pressure है वो that is stage 1 और यह stage 1 किसकी hypertension की second आजाता है stage 2 जिसके अंदर क्या हो जाएगा जो हमारा यह है यह आजाएगा 140 इसके अंदर यह 140 प्लस रहेगा ठीक है इसके अंदर आजाएगी approximately 140 और above 140 और जो नीचे वाला होगा वो क्या हैगा above 90 ठीक है यह 90 से जब जाद आएगा कौन सा diastolic तो क्या हो जाएगा यह stage 2 मतलब यह hypertension की stages है hypertension होने से हमें क्या क्या problem हो सकती है पहली चीज हो जाएगा हमारे heart rate फास्ट हो जाएगी जिससे हमारे क्या जाएगा heart attack जो cardiac arrest आता है stroke आता है यह फिर high blood pressure यह सारी चीज़े हमें medical issues क्या हो जाएगे बनना चालो हो जाएगे create होना चालो हो जाएगे ठीक है next इसके अंदर क्या आजाता है sphignomanometer आपको मैंने अच्छे से बता रही है that is reservoir यह बाल हो गया यह हमारे क्या हो गया cuff हो गया इसके अंदर जहां पर यह दोनों tubes निकलती है यह bladder के पास होती है plus यह दोनों tubes कहां नीची यह आपका brachial artery यहां पर है इससे जस्ट दो उंगल उपर यहां पर यहां पर आपका cuff बनता है यह इतना सा space आपके elbow band से यह इतना space रहना चाहिए ताकि आप यहां पर स्पिग्णो मैनोमेटर सोरी इस्टेटोस्कॉप लगा सको और उससे आप क्या कर सको सुन सको उसकी beats को और प्लेस आप जो cuff लगा रहे हो वो इतना loose tight कितना होना चाहिए कि आप जब उसके cuff के अंदर हाथ दे रहे हो तो आराम से आपकी दो उगलिया इस तरह जाए इतना tight ना आपको इसको खिचना पड़े ना ऐसा हो कि आपकी उगलिया भी अंदर ना तो हमें ज़्यादा tight नहीं बाढ़ना है हमारी easily दो उगलिया insert हो ज़े हमें उतना ही loose बाढ़ना है ठीक है इस सेटोस्कोप का आपको पता ही है हमें ये leads होते हैं कानों में लगानी होती है ये हमें break-al artery पे रखनी होती है तो जब हम blood pressure measure करेंगे हम सबसे पहले क्या करेंगे हमारी mercury को कहां तक चड़ा देंगे approximate जो अपरने practice time में करते हैं तो 120 अगर normal है तो हम क्या करेंगे 140 तक हम क्या करेंगे जो bulb आओ उसको pump करेंगे ठीक है जब वो mercury 140 तक आ जाएगी ठीक है तो फिर हम क्या करेंगे यहाँ पे हमें beat सुनना एक दम बंद हो जाएगे कुछ भी नहीं सुना देगा फिर हम क्या करेंगे धीरे-धीरे क्या करेंगे, यह release करेंगे, bulb में से, ठीक है, air क्या करेंगे, release, फिर यह धीरे-धीरे-धीरे नीचे आएगा, approximate, ठीक है, approximate इस 120 के पास आते-आते आते आपको क्या, bit सुनाई देगी, जहां पर आपको bit सुनाई दे, that is systolic, जहां पर आपको किसका पता चले, bit सुनाई दे रही है, और जब आप इससे और निचे आएंगे, तो approximate 80, मैं आपको जो normal blood pressure है, उसके लिए बता रहे हूँ, 80 के पास आते-आते, आपको जो pressure measure होगा, वो कौन सा होगा, that is, diastolic pressure, और इसमें आपको क्या होगा, जो beats है, वो सुनना बंद हो जाएंगे, आपको पूरा pump के beat बंद होगी, वापस दिरे-दिरे-दिरे नीचे down के, आपको क्या होगा, beats सुनना चालोई, that is systolic pressure, फिर आप दिरे-दिरे नीचे, जहाँ पर आपको वापस beat सुनना बंद हो जाए, that is diastolic, systolic कब होगा, जब हमारा, क्या होता है, heart contract होता है, ठीक है, जब हमारा heart की stage में होता है, contract form है, और वो contract होगा, तो वो क्या करेगा, जो blood है, heart contract हुआ, उसके बाद उसने क्या क्या, blood को pump किया, कहाँ पे, body में, तो इस वक्त हमें क्या मिलेगा, systolic, ठीक है, और जब हमारा heart, किसमें होगा, relaxation में होगा, तो वो क्या करेगा, उसके अंदर क्या होगा, blood, तो इसके अंदर क्या हो जाएगा, जो blood है, वो fill होगा, किसके अंदर, heart के अंदर, हमें इस से क्या मिलेगा, diastolic, ठीक है, समझ में आ गया, इस तरह हम क्या करेंगे, blood pressure को हम measure करेंगे, यह दो device यूज की जाती है, प्लस जो measure करने का है, वो position यह है, और मैंने आपको इसके पार्ट भी समझा दिये, प्लस आपको दोनों pressure समझा दिये, समझा दिये कि जो high measurement आता है, high amount आता है, वो systolic होता है, lower diastolic होता है, ठीक है, यह सब आपको समझा दिये, I hope सब को blood pressure measure करना, और प्लस इसकी device का knowledge completely मिल चुका होगा, otherwise आपको कोई भी doubt है, you can ask me in the below, thank you.